सो इस बार यूजीसी का RESULT 6% आएगा या 12%, क्योंकि देखिए यूजीसी का न्यू NOTICE आ चुका है, NTA का न्यू NOTICE आ चुका है, जिसमें पूरा क्लियर बताया गया है इसके बारे में, तो पूरा डिस्कस करेंगे, वीडियो को अंत तक देखते रहिए। Ugc net 2022 में अब आपका पहली बार में होगा नेट जेआरएफ क्वालिफाई, क्योंकि हम आपके लेके आए हैं paper 1 paper 2 UGC NET के बहुत ज़बरदस्त नोट्स, जिसके बाद आपको ना तो कोई बुक पढ़नी है ना ही कोई नोट्स बनाने हैं, इससे आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। पेपर 1 का कंप्लीट कोर्स अब आप ले सकते हैं अपने व्हाट्सएप पे सिर्फ सेवन फिफ्टी रुपीज़ यानी कि साढ़े सात सौ रुपये के अंदर, जिसमें आपको पूरा detail, theory, PDF, previous question सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ही पेपर 2 की कॉस्ट है पंद्रह सौ रुपये। यहाँ पे सब्जेक्ट लिखे हैं, आपका पूरा नोट्स, प्रीवियस क्वेश्चन वगैरह सब कुछ आपको मिलेगा जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है। जल्दी से अपने फ़ोन को उठाइए, हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। सो देखिए इस बार होगा 6% RESULT या 12% RESULT, तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। पिछली बार क्या था कि जैसे कईयों का 5% था, कईयों का 6% था, कईयों का 8% था, कईयों का 7% था, कईयों का 12% भी था सिर्फ एक सब्जेक्ट में। तो क्या इस बार भी 12% होगा? क्योंकि देखिए सेशन 2 है लेकिन एग्ज़ाम एक है। तो यूजीसी ने यहाँ पे क्या लिखा है आप इसे पढ़ सकते हैं कि इस बार 6% जो RESULT है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए क्या है, 6% RESULT ही दिया जाएगा बोथ पेपर में। इनके देखिए जो बच्चे बोथ पेपर को क्वालिफाई करते हैं पेपर 1 पेपर 2 को, उनमें से देखिए जितने कैंडिडेट्स हैं उनका 6%, मान लीजिए कि आपका सब्जेक्ट है उनमें से 1000 बच्चों ने एग्ज़ाम जैसे दिया, एग्ज़ाम बच्चों ने देखिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है पास कर लिए, उनमें से 6% देखा जाएगा कि किन की मेरिट बनती है, ठीक है। तो उनमें से 6% के हिसाब से 60 जो स्टूडेंट हैं, यहाँ पे जो 60 जो स्टूडेंट हैं वो ही असिस्टेंट प्रोफेसर में उनको क्वालिफाई किया जाएगा। सो आपने देखिए यहाँ पे 12% नहीं लिखा है, यहाँ पे ओनली 6% लिखा है। यहाँ पे इन्होंने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि आपको 6% ही यहाँ पे RESULT मिलेगा, ठीक है। तो 12% नहीं आएगा इस बार, एग्ज़ाम एक है चाहे सेशन 2 है, लेकिन यहाँ पे क्लियर किया गया है इस बार 6% ही RESULT आपका आने वाला है। और लास्ट में एक लाइन और यहाँ पे लिखी है कि it may be noted that the above qualifying criteria decided by UGC is final and binding. यहाँ पे लास्ट में एक और लाइन लिख दी है कि कुछ भी क्वालिफाई क्राइटेरिया जो है वो यूजीसी डिसाइड करेगा। यूजीसी 6% से थोड़ा कम भी कर सकता है, थोड़ा सा ज़्यादा भी कर सकता है अगर उसकी मर्जी है तो। तो जो फाइनल डिसीजन है वो यूजीसी का ही माना जाएगा। जैसे देखिए मान लीजिए पिछली बार वो था ना 6% बोल के कईयों का 8% होगा, कईयों का 4% आ गया, कईयों का 9% आ गया, तो 6% तो यहाँ पे दिया है, लेकिन जो फाइनल डिसीजन है कि इसको कम किया जाए ज़्यादा किया जाए वो यूजीसी ही करेगा। तो यहाँ पे आप ये मान के चलिए आपका 6% ही RESULT यहाँ पे आने वाला है। सो टेक केयर, जय हिंद।